अध्याई दस आम का पेड तो कितना अच्छा होता जब जी चाहता आम तोड़ कर खाते देखो बेटा फल के अलावा जब पेड बड़ा होता है तो ठंडी चाया देता है आम की पत्तियों से बंदन वार बनाई जाती है अरे तुम भूल गए आम की गुठलियों से तुम पीपनी बनाकर बाजा भी तो बजाते हो दादा जी ने हस्ते हुए कहा अगले दिन सुभा सुभा रवी की खुशी कर ठिकाना ना था उसने देखा कि दादा जी एक आम का पौधा लाएं है वे बोले रवी तुम्हारे लिए आम का पौधा ले आया हूँ जब यह पौधा पेड़ बन जाएगा तो इस पर तोते, कोयल, मैना और ना जाने कितनी तरह के पक्षी आया करेंगे वाह तब तो बड़ा मजा आएगा कोयल ती अवाज कितनी मीठी होती है हाँ, रवी पेड इंसान और पक्षियों के सबसे अच्छे दोस्त होते है पक्षी तो पेड़ों पर ही बसेरा करते है दादा जी, पेड तो बाद नहीं करते फिर वे हमारे दोस्त कैसे बन सकते है यह बात ठीक से समझ लो पेड वादा वरंड से जहरीली गैस जिन्दा ही नहीं रह सकते मैं समझ गया दादा जी, पेड हमारे सबसे अच्छे दोस्त है समय बीतता गया रवी रोज आम के बौधी को पानी देता पौधा धीरे धीरे पेड का रूप लेकर बड़ा होने लगा उसके हरे भरे पत्ते सबको अच्छे लगते कुछ समय बाद आम के पेड पर बौर आ गया कोयल आकर आम के पेड पर कुहु कुहु गित गाने लगी कई प्रकार के पक्षियों का पेड पर जमगट लगा रहता रवी बहुत खुश था पर तभी दादा जी ने गाउं जाने का निश्चे कर लिया रवी अब आम के पेड के नीचे बैठ कर पाठ याद करता रवी के पिता को एक परिशानी थी आम के पेड में जब फल लगते बाहर से बच्चे पत्थर मार कर आम तोरने की कोशिश करते रोज रोज की इन घटनाओं से तंग आकर रवी के पिता ने आम का पेड कटवाने का निश्चे कर लिया एक दिन पेड काटने वाले कुलहाडी लेकर आ गए रवी ने पेड काटने से मना किया मैं इस पेड को नहीं काटने दूंगा यह मेरा दोस्त है वह पेड के तने से लिपट गया और रोते हुए बोला पिता जी इसे मत कटवाओ यह पेड हमारा दोस्त है सारी जहरीली गैस लेकर यह हमें साफ हवा देता है ठंडी छाया और मीठे फल देता है बदले में हमसे कुछ भी नहीं लेता रवी ने पेड के तने को प्यार से सहलाया और रोते रोते हिच्कियां लेने लगा मा सोचने लगी रवी कहता तो ठीक है यह पेड तो बस हमें देते ही है लेते कुछ नहीं यह दाता है फिर क्यों ना रवी की बात माल ली जाए तुम ठीक कहते हो रवी अब मैं आम का पेड नहीं कटने दूँगी साथ ही हम अमरूद और लीची के पेड भी आंगन में लगवाएंगे हाँ बेटा हम गलती कर रहे थे पेड सचमुझ हमारे दोस्त है उसकी पिताजी ने कुछ सोच कर कहा वैसे पेड कटवाने की बात सोच कर उन्हें भी दुख हुआ था पर रोज-रोज की घटनाओं से वह तंग आ गए थे हमारी पुस्तक में लिखा है कि पेड पानी बरसाने और बार रोकने में भी हमारी मदद करते हैं पेड काटना ठीक नहीं है माता पिता को मानते देख रवी खुश होकर बोला पुस्तक में ठीक लिखा हुआ है रवी अब हम पेड काटने की गलती नहीं करेंगे पेडों से प्यार का रिष्टा जोड़ना ही ठीक है मा ने कहा मेरी अच्छी मा मेरे अच्छे पिता जी रवी ने अपनी मा का हाथ चुमा और आसु पोच कर खेलने भाग गया आम के पेड से कोईल ने भी खुशी का गीत गया कुहू कुहू